Welcome back दोस्तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी दोस्तो का दोस्तो आज की वीडियो में हम वीडियो कौन टेलिवीजन में ABL और प्लेन राश्टर की प्रॉबलम को सॉल्व करेंगे दोस्तो इस टेलिवीजन में समस्या है कि जब हम इसको ओन करते हैं तो दोस्तो एक बार के लिए तो थोड़ा सा डिस्पले आता है उसके बाद दोस्तो इसका डिस्पले दीरे दीरे चला जाता है और दोस्तो वीडियो सिगनल देने के बावजूद भी इसमें प्लेन राश्टर आता है तो दोस्तो इस समस्या को कैसे ठीक करते हैं इसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को पूरा देखना है और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक चोटी सी रिक्वेश्ट अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लें और साथ में बैल आइकन पर क्लिक कर दें आकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी दोस्तों को मिल सके दोस्तों प्लेन राष्टर वाली समस्या में सबसे पहले आपको आउटपुट वाली सप्लाई चैक करनी है दोस्तों यह सप्लाई आपको 110 बोल्ट से लेके 115 के बीच में प्राप्ट होनी चाहिए इसके बाद दोस्तों EST से आउटपुट 180 बोल्ट वाली लाइन को भी हमें चैक करना है दोस्तों यहां पर हमें कम से कम 160 बोल्ट से लेके 180 बोल्ट के बीच में बोल्टेज प्राप्ट होना चाहिए दोस्तों प्लेन राश्टर की समस्या 22UF 200 बोल्ट के फिल्टर के खराब होने के कारण भी हमारे टेलिविजन में प्लेन राश्टर की समस्या आ सकती है दोस्तों जरूरी नहीं है कि 180 बोल्ट वाली लाइन में फिल्टर ही खराब हो कुछ और भी खराब हो सकता है तो दोस्तो आप इस लाइन में मौझूद सभी कमपोनेंट जो 180 बोल्ट की सप्लाई वाली लाइन में लगे हुए हैं उनको बारी बारी चेक कर लें दोस्तो इस समस्या में हमारा CRT वेस भी खराब हो सकता है दोस्तो CRT वेस में फंगस या मोफचर आने के कारण हमारे टेली वीजन में ये समस्या आ सकती है दोस्तो पिच्चर टूप पर लगी RGB पलेट को भी आप चेक कर लें दोस्तो कई बार ड्राई होने के कारण भी हमें इस समस्या का सामना करना पड़ सकता है तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि जो हमारी RGB पलेट है वो काफी ड्राई है तो दोस्तो एक बार हम इसको रिसोल्ड कर लेते हैं दोस्तो RGB पलेट को रिसोल्ड करने के बाद भी दोस्तो हमारे टेली वीजन में प्रॉब्लम सेम है दोस्तो अब आपको RGB पलेट पर कुछ बोल्टेज चेक करने हैं जो बोल्टेज दोस्तो आपको इस वीडियो में दिखाए गए हैं अगर दोस्तो ये सभी वोल्टेज आपके टेलिवीजन में सही हैं तो दोस्तो आपको ABL सेक्शन को चेक करना है दोस्तो ABL लाइन में जितने भी कंपोनेंट आते हैं आपने उन सभी कंपोनेंट को एक एक करके चेक कर लेना है तो दोस्तो ABL लाइन में हमें 220K की रेजिटेंस खराब मिली जो की हमारी 180 बोल्ट की सप्लाई के साथ कनेक्ट की गई है दोस्तो बाकी इस लाइन में और भी रेजिटेंस होती हैं जिनकी वैल्यू हम आपको इस वीडियो में दिखा रहे हैं दोस्तो आपके सामने अगर इस तरह का फाल्ट आता है तो दोस्तो आपको ये सभी रेजिटेंस चेक कर लेनी है दोस्तो ABL लाइन कहां तक जाती है और इस पे क्या-क्या बोल्टे जाते हैं ये भी हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं तो दोस्तो वीडियो में बने रहें दोस्तो ये दो आप जीनर देख रहे हैं दोस्तो इन जीनर के बाद हमारा ABL पॉइंट हमारी मेन आईसी को जाता है कि एक चिप वाला आईसी है दोस्तो वीडियो में दिखाए गए बोल्टेज भी आपको चेक कर लेने है दोस्तो ये सब चेक करने के बाद भी आपके टेलिवीजन में प्लेन राश्टर की प्रोबलम है यहां ABL की समस्य आ रही है तो दोस्तो आपका चिप वाला आईसी खराब है फिलाल दोस्तो हमारा टेलिवीजन ओके हो गया है और दोस्तो यह ओके 220 के की रेश्टेंस बदलने के बाद हुआ है तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरम भारत माता की जाए